Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, इस फेस्टिव सीज़न में अगर आप चाहते हैं कि आपकी भी स्किन बिल्कुल शीशे की तरह चमके, जैसे कि कोरियन लड़कियों की जो स्किन है वो बिल्कुल ग्लास के जैसे चमकती है, तो इसका एक सीक्रेट है मेरे पास जो मैं आज आपके साथ शेयर करती हूँ। तो इस रेमेडी को कम से कम अगर आप एक बार भी ट्राई करते हैं तो आपको अपनी स्किन में बिल्कुल इंस्टेंट इसका रिजल्ट देखने के लिए मिल जाएगा। तो फुल बॉडी वाइटनिंग ट्रीटमेंट है, अगर आप इसको फुल बॉडी पे यूज़ करते हैं तो आपकी फुल बॉडी की जो स्किन है वो भी बिल्कुल ग्लास के जैसे ही चमक उठेगी। तो फेस्टिव सीज़न में आप इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिए। तो चलिए सबसे पहले सीख लेते हैं इसको बनाने का तरीका। तो इसमें यूज़ होने वाली जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो आपको घर में ही मिल जाएंगी। ये पोटैटो है, आलू, इसको मैंने ग्रेटेड किया हुआ है। तो ये टमाटो का एक छोटा सा स्लाइस लिया है मैंने। तो जो पोटैटो और टमाटो होते हैं ये स्किन के लिए बहुत अच्छे होते हैं। और एक पाउच लिया है मैंने कॉफ़ी का। तो ये तीनों जो इंग्रेडिएंट है इसको हम हमने कैसे मिक्स करना है सबसे पहले जान लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम एक बाउल लेंगे, चाहे शीशे का हो या प्लास्टिक का हो। तो जो ग्रेटेड किया हुआ मैंने पोटैटो है इसका जूस निकालेंगे। आप कैसे भी इसका जूस निकाल सकते हैं, कम से कम दो चम्मच आपके पास इसका जूस होना चाहिए। मैंने हाथों से ही इसका जूस निकाल लिया है। तो जो पोटैटो है, आलू, इसमें एक नेचुरल ब्लीचिंग प्रॉपर्टी होती है जो कि skinwhitening का काम करती है। इसमें विटामिन ए, विटामिन के भरपूर मात्रा में पाया जाता है, तो इसलिए ये खाने के अलावा स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। तो जो टोमेटो है इसमें तो बहुत से विटामिन्स पाते पाए जाते हैं जो कि हमारी स्किन के लिए बहुत बेनिफिशियल होते हैं। तो ये जो टमाटो है इसको इसका भी मैंने जो पल्प है वो अच्छे से निकाल लिया है, जूस और पल्प दोनों निकालने हैं। तो ये सैशे है हमारे पास नेस्ले कॉफ़ी का। तो ज़रूरी नहीं है कि आप नेस्ले कॉफ़ी ही यूज़ कीजिए करें, आप इसमें से कोई भी कॉफ़ी किसी भी ब्रांड की यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक पाउच डाला है। तो आपको ये थिक सा पेस्ट बनाना है। अगर एक पाउच आपको कम लगे तो आप दो पाउच भी यूज़ कर सकते हैं। तो कुछ ऐसे थिक सा इसका हमें बना लेना है पेस्ट। तो ये हमारा तीनों जो इंग्रेडिएंट्स हैं ये बनके रेडी है इसका एक पेस्ट। तो ये तीनों जो इंग्रेडिएंट्स हैं ये आपकी स्किन में एक मैजिक के जैसे काम करेंगी, क्योंकि ये बहुत ही बेनिफिशियल है स्किन के लिए। तो एलोवेरा तो सब जानते हैं, ये एक नेचर की तरफ से दिया हुआ स्किन के लिए गिफ्ट है, जो कि हमें अपने घर में ये प्लांट ज़रूर लगा के रखना चाहिए। ये बालों और स्किन के लिए तो बिल्कुल वरदान ही होता है। तो इसको छोटा सा एक स्लाइस हम कट कर लेंगे और इसकी जो साइड कॉर्नर्स हैं वो हम निकाल लेंगे और बिल्कुल सेंटर में से इसको कट करेंगे। ये दो पीसेस हमारे पास हो जाएंगे। देखिए देखिए इसमें से जेल निकल रही है। तो ये जो जेल है ये बिल्कुल मैजिक के जैसे वर्क करती है हमारी स्किन पे। इसमें एंटी बैक्टीरियल, एंटी इन्फ्लामेटरी तत्व होते हैं जो स्किन की इन्फेक्शन को दूर करते हैं। तो जैसे कि रक्षाबंधन, जन्माष्टमी और करवा चौथ इस मंथ में आने वाले हैं, तो हम ये स्किन केयर जो है वो घर में ही करेंगे, पार्लर ट्रीटमेंट नहीं करवाएंगे क्योंकि पार्लर्स में इन दिनों में बहुत रश होता है और फ्री में ही हम ये ट्रीटमेंट करेंगे। तो आफ्टर देखिए, आफ्टर का जो मैंने वीडियो आपके साथ साइड में शेयर किया है, तो बिल्कुल इंस्टेंट इसका पहली बार में ये मुझे रिज़ल्ट मिला है। तो इसको हमें एलोवेरा को जो है वो डिप करते हुए जो हमने रेमेडी बनाई है, तो इसको अच्छे से फेस पे मसाज करना है। एलोवेरा के जो हमारे पास हमने पीस लिया है, तो उसी टुकड़े के साथ हमें ये जो हमारा रेमेडी हमने बनाई है उसको अप्लाई करके और इसको मसाज भी करना है। और जो इसके साथ जो हमारी एलोवेरा की जेल है वो भी हमारी स्किन में मिक्स होती जाएगी इस रेमेडी के साथ साथ। तो ये जो चारों चीज़ें हैं ये बिल्कुल एक जादू के जैसे हमारी स्किन पे असर करेंगी। अगर हम ऐसी होम रेमेडीज़ यूज़ करते हैं तो हमारी स्किन में बिल्कुल भी पिंपल्स, ब्लेमिशेस या फिर फाइन लाइंस नहीं आती हैं और हमारी जो एज सर्कल है हमारा वो डिले हो जाता है, उम्र से पहले हमारी स्किन पे झुर्रियाँ नहीं आती हैं। तो अगर मेरी जो एज है वो फोर्टी प्लस है, फोर्टी फोर है, तो आप मेरी स्किन देख सकते हैं कि मेरी स्किन अपनी एज के अकॉर्डिंग बिल्कुल हेल्दी है। ब्लेमिशेस या फिर रिंकल्स मेरी स्किन में बहुत कम है, है तो सही लेकिन बहुत कम है अपनी एज के अकॉर्डिंग। और वो इसीलिए है कि मैं ऐसी नेचुरल चीज़ें ही अपनी स्किन पे यूज़ करती हूँ। मैं पार्लर ट्रीटमेंट्स नहीं करवाती हूँ क्योंकि जो पार्लर ट्रीटमेंट करते हैं उसमें केमिकल्स होते हैं, ब्लीच या फिर फेशियल, ये सब आर्टिफिशियल केमिकल वाली चीज़ें हैं। तो नेचर ने हमें बहुत कुछ दिया हुआ है, अगर हम इसका इस्तेमाल करें तो एक तो हमारे पैसे भी बचते हैं और दूसरा हमारी स्किन को बिल्कुल भी ये हार्मफुल नहीं होती हैं, ये अच्छा ही रिज़ल्ट देती हैं। तो देखिए मैंने साफ़ करके आप दिखाया कि इंस्टेंट इसका रिज़ल्ट हमें मिल रहा है। तो इन चीज़ों से हमारी स्किन में बिल्कुल चमक आ जाएगी और अगर सन टैन है तो वो भी दूर हो जाएगी। तो अगर पिंपल्स हैं तो वैसे भी एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ इन चीज़ों में पाई जाती हैं, तो इसलिए बैक्टीरिया की वजह से जो पिंपल्स होते हैं वो भी हमारी स्किन में नहीं होंगे, ब्लेमिशेस भी चली जाएंगी। तो इसको हमें मसाज करते रहना है कम से कम दस मिनट।
तो ये बस यही मसाज करने से हमें फेशियल और ब्लीच जैसा जो ट्रीटमेंट है वो फ्री में घर में ही मिल जाता है। तो घर से ही मिलने वाली चीज़ों से आप अपनी स्किन की केयर कर सकते हैं। तो मैं तो घर में ही मिलने वाली चीज़ों से अपनी स्किन की केयर करती हूँ और मेरी स्किन अपनी एज के अकॉर्डिंग बहुत हेल्दी है। और इसी रेमेडी को हम अपनी हाथों पे और बाजू पे भी ट्राई करेंगे। और अगर आप इसको फुल बॉडी पे ट्राई करना चाहते हैं तो आप इसकी क्वांटिटी ज़्यादा भी बना सकते हैं और इसको वॉशरूम में नहाने से पहले आप अपनी फुल बॉडी पे यूज़ कर सकते हैं। इससे आपकी फुल बॉडी जो है वो उसको वाइटनिंग मिलेगी और उसकी स्किन बहुत हेल्दी हो जाएगी। तो अच्छे से इसको गर्दन पे भी यूज़ करना है क्योंकि हमारे फेस के साथ हमारी नेक, जो नेक का एरिया है वो भी बिल्कुल सेम वैसा ही होना चाहिए जैसा हमारा फेस का स्किन है। तो हमें आर्म्स और हाथों को नहीं भूलना है। इस रेमेडी को आप अपने पैरों पे भी यूज़ कर सकते हैं, फुल बॉडी पे यूज़ कर सकते हैं। ये फुल बॉडी वाइटनिंग ट्रीटमेंट ही है। तो अगर आपकी स्किन बहुत काली है या फिर आपकी स्किन में बहुत डिसकलरेशन है, शाइयाँ हैं, तो आप इसको वीक में कम से कम एक बार तो ज़रूर ट्राई करें और मंथ में चार बार इसको ट्राई करें। तो आप असर देखिए कि एक महीने में आपकी जो सारी प्रॉब्लम्स हैं वो सॉल्व हो जाएंगी। तो इसको अच्छे से हमें लगा लेना है। तो 10 से 10 मिनट कम से कम आप इसको ऐसे मसाज करते रहें। तो अगर आपको, आपके पास टाइम है तो आप इसको 5-10 मिनट लगा भी छोड़ दें। तो मैं तो करती रहती हूँ ट्राई ऐसी होम रेमेडीज़, इसलिए मुझे लगा के छोड़ना नहीं पड़ता है। तो मैं उसी टाइम इसको वाइप ऑफ कर देती हूँ। तो अगर आपने फ़र्स्ट टाइम यूज़ करना है या आपकी स्किन में कोई प्रॉब्लम्स हैं तो आप इसको इसके बाद मसाज करके तो 10 मिनट के लिए छोड़ दें। तो ये अब हाथों से मैंने मसाज कर लिया है, जिससे कि ये जो सारी प्रॉपर्टीज़ हैं इसकी गुडनेस हमारी स्किन में एब्जॉर्ब हो जाएंगी और उसका और भी अच्छा रिज़ल्ट हमें मिलेगा। तो अब हम ये एक सॉफ्ट सा स्पॉन्ज लेंगे और साफ़ पानी में डिप करके इसको वाइप ऑफ कर देंगे। तो देखिए पहली बार में ही आपकी स्किन में एक चमक आ जाएगी, एक ग्लो आ जाएगा। जैसा कि अगर पार्लर में आप जाते हैं तो इंस्टेंट रिज़ल्ट तो उसका मिलता ही है क्योंकि वो तो केमिकल्स होते हैं। तो आपको ये नेचुरल चीज़ों से भी वैसा ही इफ़ेक्ट, और मैं तो कहती हूँ कि उससे भी अच्छा वाला इफ़ेक्ट आपको मिलेगा और कोई भी इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है और कोई भी हमारा पैसा खर्च नहीं होता क्योंकि हमारे किचन में ये सभी चीज़ें मौजूद ही होती हैं। तो इनको यूज़ करके आप अपनी स्किन को हेल्दी और यंग रख सकते हैं।
तो अच्छे से वाइप अप कर दिया है, लेकिन हमें इसको साफ़ पानी से वॉश भी करना है, क्योंकि अच्छे से ये निकल जाए, इसलिए हमें पानी से फेस को और बाजू अपने धो लेने हैं। तो ये देखिए, ये मैंने अपने फेस को धो लिया है। तो ये पहली बार में ही इंस्टेंट रिज़ल्ट आपके सामने है। मेरी जो कॉम्प्लेक्शन है उसमें भी फ़र्क आ गया है और स्किन हेल्दी और ग्लोइंग हो गई है। तो होप गाइस आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मेरे चैनल में आपको ऐसी यूज़फुल होम रेमेडीज़ मिलती रहेंगी, ब्यूटी के सीक्रेट्स मैं आपको बताती रहूँगी रहूँगी और मेरे चैनल में आपको ब्यूटी एंड स्टिचिंग की भी वीडियोस मिलेंगी, क्योंकि मैंने फैशन डिज़ाइनर का फुल डिप्लोमा किया है। तो आपको लेडीज़ की कोई भी प्रॉब्लम है हेल्थ स्किन के लिए या फिर आपको स्टिचिंग सीखनी है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरे चैनल में आपको दोनों से रिलेटेड वीडियोस मिलती रहेंगी। तो देखिए मेरे हाथ और चेहरा बिल्कुल चमक गए हैं। तो आप भी इस फेस्टिव सीज़न इस रेमेडी को कम से कम एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में अच्छे से टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.